आप सभी सातियों का आपके अपने यूटूब चैनल पर स्वागत थे आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए B.A.L.L.B. फोर्थ सेमिश्टर जून दोहजातेश के कुश्चन पेपर लेकर आए हैं कि दोहजातेश में इन्मारियोमेंटल लोग से किस तरह की प्रिश्ण पूछे गए थे और आगे किस तरह की प्रिश्ण पूछे जाएंगे अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट के पेपर या नोट्स की पीडिएफ चाहिए तो आप हमारे वाटसप नंबर पर मेसिज करें डिस्क्रिप्शन बोक्स में हम आपको अपना वाटसप नंबर दे देंगे एक्जाम में पेपर 60 नंबर का पूछा जाता है जिसमें 10 प्रिश्ण दिये जाते है और 5 प्रिश्ण आपको करने पड़ते है पितेक प्रिश्ण 12 नंबर का होता है एक्जाम देते समय एक बात ध्यान लखेगा पेपर किसी भी इंवर्शिटी का हो जो प्रिश्ण महात्पुन होते है एक्जाम दर उन्हीं को ही बार बार रिपीट करता है पहला प्रिश्ण पूछा गया पिर्दूसर को परिवासित करें पिर्दूसर के पिरकार इसके कारण तथा प्रभाव पर पिरकार ढालते हुए समझाईए यानि कि जो पहला प्रिश्ण है उसमें पूछा गया था जो बाता बरण है आपका पिर्दूसर हो जाता है उसे परिवासित कीजिए पिर्दूसर कैशे फैलता है इसके कितने पिरकार होते हैं क्या कारण है इसके बाद दूसरा प्रिश्ण जल पिर्दूसर्ण निवारां और नियंत्राण अधिनियम 1974 के आंतरगत जल पिर्दूसरन के निवारन एवं नियंतरन के लिए क्या कदम उठाए गए है दूसरा प्रिष्ण जल पिर्दूसरन से सम्मंदित था इसके बाद तीसरा परेयवरन सरनक्षन अधिनियम 1986 की प्रमुग विशिस्ताय क्या है बिवेचना कीजिए काफी सिंपिल कुष्चन है इसके बाद चौथा निमलिकित मैंसे किनी दो पर संचिप्त टिप्णी लिखिए पहला आरक्षित बन दूसरा गिरीन हाउस के प्रभाव तीसरा पोष्णिय विकास चौथा लोग नियास के सिद्धान्त किनी दो पर संचिप्त मैं टिप्णी लिखने के लिए पूछा गया था इसके बाद पांचमा परेयवरण सरनक्षन हेतू संब्धानिक प्रावधानों की ब्याख्या कीजिये छटमा क्या स्वक्ष परेयवरण का अधिकार एक मौलेक अधिकार है निर्नित बादों की सायता से बिवेचना कीजिये इसके बाद सात्मा गिरीन हाउस प्रभाव क्या है समझाईए सात्मे प्रिश में आपसे ग्रीन हाउस प्रभाव के बारे में पूछा गया था आठमा बन सरनक्षन बिधी पर एक संचिप्त लेक लिखिये इसके बाद नो मा मानव परियावराण पर इसकोट हों सम्मेलन 1972 के प्रिमोख युगदानों भी विवेचना कीजिये इसके बाद दस मा बायू प्रिदूसर निवारण एवं नियंतरण अधिनियम 1981 के बायू प्रिदूसर के निवारण से सम्मंदित प्रावधानों का संचिप्त विवर्ण दे बी ए एललवी फोर्त सेमिस्टर में एही दस प्रिष्णे इन्वारियोमेंटल लो से पूछे गए थे आने वाले समय में आपका एक्जाम होगा तो आपको हमारे वीडियो प्ले लिस्ट पर चले जाना है उहां पर आपको तीन साल पुराने पेपर मिल जाएंगे धन्नवाद जय हिंद जय भारत